राष्ट्रीय जनता दल के एमएलसी अशोक पांडे जी हैं। मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने नौवीं बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली है बीजेपी के नेतृत्व में, एनडीए के नेतृत्व में। लेकिन राष्ट्रीय जनता दल का रुख अब कड़ा हो गया है। हमारे साथ अशोक पांडे जी एमएलसी हैं, लालू जी के सबसे भरोसेमंद सिपाही में एक हैं। क्या अशोक जी, क्या हुआ है, नीतीश जी आप लोग को छोड़ दिए?
Nitish Kumar जी सामंतियों के साथ चले गए और सामंतियों के गोद में बैठ गए, भाजपा के गोद में बैठ गए। 30 जनवरी 2023 को बोले थे कि मर जाना कबूल है लेकिन भाजपा में जाना कबूल नहीं है, और उन्होंने स्टेटमेंट दिया था। आज हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने जिस तरह से जो वादा किया था 2020 में और लोगों को 4 लाख लोगों को रोजगार देने का काम किया, ये वर्ल्ड रिकॉर्ड उन्होंने कायम किया। और आज माननीय मुख्यमंत्री जी जिस तरह से नौवीं बार शपथ ले रहे हैं, हम मांग करते हैं भारत सरकार से कि इनको जो है पलटी मारने में भारत रत्न मिलना चाहिए, इनको भारत रत्न दिया जाए पलटी मारने में। और आज जो मैंने देखा है आठ लोगों को मीडिया के माध्यम से, आप ही के माध्यम से, कि आठ लोगों को मिला, शपथ दिलाया गया है, उसमें एक भी ब्राह्मण को नहीं दिया गया है। ब्राह्मण विरोधी है भाजपा सरकार, भाजपा के लोग ब्राह्मण विरोधी हैं, जय श्री राम का नारा लगाते हैं और ब्राह्मण का एक भी ब्राह्मण शपथ नहीं लिया। और हम, हम ए टू जेड में हैं। आज हम हमारे माननीय उप मुख्यमंत्री जी आदरणीय लालू प्रसाद जी ने, जो राष्ट्रीय अध्यक्ष जी ने हमें ब्राह्मणों को हमें बनाकर सम्मान दिया है, उसके लिए मैं बहुत बहुत आभारी हूँ।
तो आप सुन रहे थे अशोक पांडे जी RJD MLC हैं, साफ कह दिया कि ब्राह्मण विरोधी है भारतीय जनता पार्टी की जो नेतृत्व में Nitish Kumar की सरकार बनी है, और साथ ही शंखनाद भी कर दिया है। अब जितने भी काम हुए हैं पंद्रह महीने के शासनकाल में, गांव-गांव पहुंचकर ये लोग उसको संदेश को, तेजस्वी की जो संदेश है उसको पहुंचाएंगे। हमारे सहयोगी सन्नी के साथ कौशलेंद्र, पटना से।